हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब उमीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे आज हम एक नया स्लीब डिजाइन बनाने जा रहे हैं तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं तो हम डिजाइन कुछ इस तरह से बनेगा तो यहां पर हमारा जो स्लीब का लेंथ है सावा 12 इंच है और यहां पर हम स्लीब को दो भाग में कर दिए और यहां पर हमने बक्रम को काट कर इस शेप को देते हुए डबल कपड़ा पर रखकर हम इस पर सिलाई लगा लेंगे और इसी तरह से हम बहुत सारा मतलब बना लेंगे जितना हमारा डिजाइन बन जाए तो इसी तरह सिलाई करके इसे जो साइट सार जो एक्स्ट्रा होगा इसे हम कट कर लेंगे और कपड़े को हम तलर्स में रखेंगे ताकि हमारा डिजाइन और भी ज्यादा अच्छा लगे और इसे कटिंग करने बाद हम इसे प्लट लेंगे और आरन की हेल्प से हम इसे फिनिसिंग दे देंगे और यहाँ पर इसी तरह से सब में हम बना कर आरन कर लेंगे और यहाँ पर कुछ छोटा छोटा पीस रहा जिसकी लंबाई और चोडाई दो इंच है अब हम इसे इसी तरह से फोल्ड करते हुए दोनों साइट से डिजाइन हम बना लेंगे यहाँ पर हम दोनों डिजाइन बना लिए हैं और आरन भी कर लिए हैं जो हमारा बकरमौला कपड़ा था और यहाँ से साइट से इसे फोल्ड करते हुए एक पर और देख लिए जाब ध्यान से हम इसमें सिला ही लगा लेंगे तो यहाँ पर हमारा दुनों डिजाइन बन गया है आप साइट से जो हमारा जो कपड़ा एक्स्ट्रा होगा हम इसे कट कर लेंगे हाँ और हमने जो सिलीप की जो दो भाग किये थे वहाँ पर चोटा जो पूरे लेंथ में हम यह डिजाइन लगा लेंगे हमारा साइट से जो कपड़ा एक्स्ट्रा हो से हम कट कर लेंगे और अब हमारा जो आस्तिन का जो दूसरा भाग रहा स्लीप का उसे हम अंदर की और हाप इंच मोड़ते हुए इसको उपर से हम सिलाई लगा लेंगे और हमारा जो नीच्छे से जो कपड़ा एक्स्ट्रा हो का उसे हम कटिंग कर लेंगे अब हमें यहां पे एक और कपड़ा लेंगे जिसमें हम बकरम चिपका लेंगे और बकरम की लंबाई धाई इंच है कपड़े को डबल फोल्ड करके उस पर हम जो बकरम माली जो डिजाइन थी उस पर रखके सिलाई लगा लेंगे और अब यहां पे हम एक और कपड़ा लेंगे उसकी लंबाई धेर इंच रहेगी यहां पर दो इंच का कपड़ा जिसे हम काट कर देंगे अब हम इसे ओल्टी साइड रखते हुए इस पर सिलाई लगा लेंगे और यहां पे हमारा जो सिलीव है उसके उपर रखते हुए सिलाई लगा लेंगे और यहां पे सिलाई लग गया है अब हमारा जो जो कपड़ा जो इस पर लगा लेंगे इस पर कर देंगे कर दो कर दो कर दो झाल झाल